भारत माता की भारत माता की नेना माता की दनेवाद आज घर की पैचान चेली का नाम आज के इस कार्टम में मंच पर विरादमान नानी तालू दम सिंग नगर लोक्षवा के हमारे लोक्रियसान साथ भारती जन्ता पार्टी के पूरवध्यक्ष और उत्रखन सरकार में पूरवां मंतरी आद्मे अजय भट जी पार्टी के हमारे जिले के अध्यक्ष परदीप विष्ट जी विधायक गन इश्ट्रते के सरी संधीवारिया जी बिधायक राम नगर दिवान संग विष्ट जी बिधायक भीमताल स्री राम सिंग केडा जी हमारे जिल्ला पंचाथ की समालत अध्यक्ष हमारी छोटी बहन स्री मती बेला तोलिया जी एडुकेट जर्नल स्री बावुलकर जी पूर बिधायक स्री सेलेन मोहन सिंगल जी हमारे केडार जोशी जी रेनु अधिकारी जी मंडी के अध्यक्स मनोर शाह जी पार्टी के हमारे प्रपक्ता प्रकास रावत जी और सभी सम्मानिक मंच कमिशनर कुमायू स्री अर्विन हैंकी जी जी यहां के जिलागी कारिद हीरज गर्वरियाल जी याई जी रेंज आई जी सरी अजयर रतिला जी सभी हमारे पत्रकार मित्र और इस बंडाल में उपस्तित मेरी सभी सम्मानिक बहने भाई और मेरे बुजर्गों मैं आप सब का आज के इस कारक्रम में हृदय से अभिनांदन करता हूँ और आज का जो पहुत ही एतिहासित कारक्रम है एतिहासित कारक्रम इसलिए कि आज यहां पर घहरे की पहचान चेली का नाम यह आज हो सकता कि हमको बहुत छोटी सुरुवात लग रही होगी लेकिन इसकी परणती आगे चल करके इसको मंत्र रूट में देखिए आप लोग यह दियर विपाल तक न केवल हमारे सामाजिक जीवन को बलकि इसका हमारे जीवन में और हमारे जीवन के आर्थिक पक्स पर भी आने वाले समय में दीर विकालिक और प्रभाव पड़ेगा राज्य सरकार की मंसा क्या है वो इन कारकरमों के माध्यम से आप सब लोग समझ रहे होंगे और अगर एक लाइन में में बात कहूं तो जो हम महला ससत्तिकरम की बात करते हैं और महला के पैरों को हम एक फिट की डोरी से बान दें अब उससे कहें कि तुमको एक बार में तीन फिट चलना है तो कैसे चल सकती है नहीं चल सकती है और इसलिए जब हम महलाओं के सकती की जागरन की बात करते हैं इंपावर्मेंट की बात करते हैं तो हमको उनको समान अवसर भी देने होंगे समान अधिकार भी देने होंगे तभी समाज और जो समाज में उसका इंपेक्ट आना चाहिए उसका प्रभाव आना चाहिए वो प्रभाव आज सकेगा और इसी नीति के तहट हम लोगों ने अभी कुछ दून पहले इस पार के विधान सवा में कानून बन जाएगा कल हम उधरी जाने वाले हैं जो ये पती की पैत्रिक संपत्ति में महिलाओं को जो खाता धारक बनाये ग और महिलाएं भी बराबर की भागीदारी समाज के विकास में कर सकेंगी अभी हमने कल ही एक निर्णे लिया मुख्यमंत्री धसियारी कल्यारी उधना अभी एक बहुत चोटी चीजे हैं लेकि इसके पीछे जो सोच है कोई ग्रहत सोच है हमें चाहते हैं कि जो आज हमारी ब गिरने से, सिसलने से, जंगली जानवरों के आकरमन के कारण और कई बार नदी आरपार करते हुए उनकी मौत हो जाती है, अकाल मौत हो जाती है और ऐसे अगर हम कुत्राखन में हम देखें तो मुझे लगता हैं बीस सालों में दो ड़ाई हजार गुटनाएं ऐसे हुई होगी और जो अंग भंग हो जाते हैं रेड की हड़ी तूट गई, पूरी जिंदगे लेगे कुगरी हो गई, लेटी ये चार पाई पर, पैर के घुटने तूट गए, हमेशा हमेशा के लिए लड़ खडाते वे चलती है इस तरह की अनेग घुटनाएं अगर हम इसका रिकॉर्ड निकालेंगे, तो आपको लगेगा कि इनकी संख्या भारी संख्या है और एक हसियारी कलने आड़ योजना यहीं तक सीमित नहीं है हम यह चाहते हैं कि हम जो चार घंटे, छे घंटे जंगलों में घांस काट्टी के लगाते हैं इस छे घंटे का इस्तेमाल हम बहतर और बहतर उत्पादन के लिए लगाएं बहतर उत्पादन के लगाएं, हम उसको वैलिव एजिशन के लिए लगाएं घर की महिला वो सुरोजगार कर सके, ग्रह उद्योग कर सके, कुटीर उद्योग कर सके जो काम वो कर सकते हैं बच्चों को समय दे पढ़ाने के लिए इतमान तरह की उनकी जो एनरजी है, उसकी एनरजी का इस्तेमाल हम बहतर काम के लिए करना चाते हैं और उसके लिए हम अपने जो फियर प्राइस की दुकाने हैं गासन की दुकाने हैं, कॉपरेटिव की जो हमारे स्टोर हैं, पसुपालन विभा की स्टोर हैं लगवगे पौने आठ हजार हैं हम इन पौने आठ हजार इस्टोर के माध्यम से सस्ते दाम पर हरी भास उनको उपलगद कराएंगे ताकि उनको जंगल में न जाना करें और वे मौत जो मर जाती हैं उस मौत से उनको बचा जा सके इस पाक से हम बचना चाहते हैं तो देखें हम दो मेरत में जाएं सारंतुर में जाएं इदर बरेली में जाएं जब हम घर में अरपन करते हैं पित्रों का स्मेंट करते हैं तो पहाड़ों में एक लाइन बुली जाती है नीचे नी बुली जाती में बिधैने द्वा कि बोख़ों के द्या ने कि अजिए ध्रमक से लखने में लिए यह इस पुजा पारे कि अगने गर्राण में देते हुँए अब ये चीज़े हम इसको मिचाना चाहते हैं और मुझे विश्रा से जीव ढंग से हमने इसकी प्लानिंग की है हम आने वाले पांच साथ सालों में जिससे नरेंद भाई मोधी में घर घर गैस पहुंचा करके आज लकड़ी का बोज सिर से हटाने का काम किया है आपकी उत्रा खंडिकी सरकार इस भास के बोज से अपनी मा बेहनों को या कुछ जगों पर पुरुस भी स्काम को करते हैं उसको हटाने का काम करेंगे हम इनके नर्जी का बहुतर इस्तिमाल करेंगे यह मैं आपको आज यहां पर बताना चाहता हूं मेरा से हम इंपार्मिंट की बात करते लेकर खाली नारों से काम नहीं चाहेगा हमको इसके लिए सजग होना पड़ेगा अज इसमें हमारी मा बहिनों को बड़ी भूंका निभाने होगी आज भी आज भी बेटियों की घुरून हत्या होती है इतना होने के बात जुदी और इसके लिए मा बहिनों का सयोग समसा दो भी पड़ी है कि किसी पती की हमत नहीं है कि वैसा कर दें भेंद साहस करने की द़रत हैं कि ठाटिया हो गास्ता हैं हमुद थोड़ा सहसल करके आ तो रिखन का काम खाचार कि सष्च करने जा रही है और ये जो घर की पेचान चेली के नाम ये भी उसी का एक अंस है उसी ये अंस भी इसलिए है कि जब गून गून शुरता चला जाएगा तो सागर भर जाता कहते हैं उसके सामें सरकारे काम कर रही है मैं आप सबसे बिंती करूँगा कि आप इस सब में आप सब का इसमें सहयोग काईए आप इसमें सहभागी बने सरकार जो योगना दे रही है और विशेश कर जो हमारे राज्य में 32,000 महिदा समूव हैं 32,000 और इन 32,000 में एक में कम से कम 10 हैं और 40 तक के समूव हैं कहीं जगों पर फड़ा ज्यादा भी है हमने जो रूरल ग्रोज संटर जो हमने परिकल्पना की आज बहुत अच्छे प्रणाम उसके आ रहे हैं आज हमने उन ग्रोज संटर्स को पांच लाज रुपे तक की खरीदारी संटार उन ट्राक्री ताक्यादार बिंक इन महिदाओं के जो समूव है या जो पुरू समूव तो बहुत कम है खैर इसके महिदा समूवी मूं से निकलता है तो हम उनसे खरीदने का हमने स्कैबने ड पांच लाज रुपे तक का इंट्रेस्ट फी लोन दे रहें तो इसका मुदब सिधा सिधा है कि 50,000 रुपे या साल का आपका व्याज का बच्रा है पैसब होगा सब्सक्राइब बकाने को और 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 का बंडेंशा थी। रुपया सालना याना कि धाई हजार रुपया महीना उसका ब्याज का बसता है यह बात में समझानी प्रड़े इसलिए कह रहा हूं कि एक बंदे में कहां कि साब पैसा तो वापने लोटा नहीं लोटाना है तो फाइला क्या हुआ तो मैं थियुका वास्ते में हमारे समझाने में कंई रही है हम इसको पूरी बात नहीं के प्यों सुषित ईर। une इसका साहित 35-40 सम्मी हो जाता हुगा साल का और शलिए हम तमाम समूओं में हम स्वरोजगार को जिक्सित कर रहे हैं देखिए नौकरी की मानस्था से मैं मुख्यमंत्रिम प्रदेश का हमको नौकरी की मानस्था से हटना पड़ेगा पौने दो करोड़ पौने तीन करोड़ सरकारी करंचारी ने देशने एक सो पीस करोड़ की आवादी में आफिर कितनों को सरकारी जोजगार में जाएगा और इसलिए हम इन चार सालों में परियास किया कि हम सरोजगार जंगेप करें उसी में मुख्यमंत्री सोरा सरोजगार योजना अपने राज्गे को दिये हैं ताकि हम अपने पैरों पर खड़े उसके लिए उस तरह के प्रयास इस सरकार ने आप इन चार वर्षों में किया हैं मुझे विष्वास है कि तमाम बहने आज का लाव उठा रहे हैं तमाम हमारे इवाँ इसका लाव उठा रहे है एक जो सोलर सुरोजगार योजना है अभी तक हमारे पास केवल हमने दस हजार लोगों को देने को कहा हमने युवाँ के लिए मोटर बाइक टेक्सी और उस मोटर बाइक जो आप खरी देंगे उसके लिए दो साल तक अभ्यास सरकार देगी दो साल तक आपको इंटरेस्ट नी देना केवल आपको जो प्रीमियम है वो उसका देना है हम भी योजनार राज्य में लागू करी जो बस लेना चाहता है बड़ी गाड़ी लेना चाहता है पहले तीस परसेंट की सब परसेंट बढ़ा कर दिया है कि 50% सबसेटी पर अगर अपने आप चलाना चाहतें तो ठीक है यह तो हम अपने परिवन निगम है उससे उसको संबद कर देंगे उसके माध्यम से बस देगी 50% सबसेटी और 15,000,000 की लिमिट हम लोग अपना रोजगार करें जो यह सोलर स्वर हमारे पास 37 प्रोजेक्ट हमारे पिरूल से पिरूल आने समझ रहे है नो चीड़ की पत्तियां उसे आज से बिजनी बनाने का क्राम चुरू हो गया और अनेक अभी पाइप लाइन में इसी तरह से 106 ग्रोफ संटर अपने राज्यम हमें स्विक्रित किये हैं और ए ग्रोफ आपके लिए हम कोशिश करेंगे उसमें और ऐसे आपके लिए हमारे जो नौजवान ही वक्त है जो रोजगार करना चाहते हैं उनके लिए हम उसको आगे बनाएं जो गाओं में मजदूर भाई भाई हमारे जो अभी तक सो दिन मंदेगाती द्याड़ी मिल्की थी अब हमने इसको देर सो दिन किया कि पचास दिन और उनके लिए और राज्य योजनाफ से मुस्का पैसा हम उनको फंड करेंगे यह माज हमने ब्यूस्ताय की है तो मैं आप से अन्लोग करना चाहता हूं कि सरकार विकास के प्रति प्रतिवज़ता हमारी है हम विकास मैंने कहा कि हमारे सब्कार के 18 साल 18 मार्च को पूरे हो रहे हैं उसलिए मैं बहुत ज्यादा नहीं बोलूँगा लेकिन कुछ मेरे पास नहीं काल कि लिए आज वी यहां पर लगब बैया एक सो यहां पर बेयानीश करोड की जोजना पर लोकारपन और स्लान्यास किया गया है और सूखा ताल बोलके मुझे एक याद आती है प्रिद्र प्याज जिलेंगे गाहां है मन सुना गाहां का नाव है मन सुना और गाहां इतना खुब शूरत है कि सामने चाओ खंबा दिखता है इदर मद महिक सौर दिखते हैं उपर बांच का हरा भरा जंगल है मिनका आर किसमे रखा होगा यहां का ना मन सुना यहां कितना मन लगता है अगर सूखे मन का भी कोई चले जाता हो भी और इसका मन हरा हो जाएगा लेकि इसका मन सुना क्यों रखा होगा और ऐसे ही सूखा ताल है अब ताल किसी बात का जब सूखा है तो और अब इसमें से सूखा हटाना है इसमें से सूखा हटाना है यह ताल बनेगा और यह ताल फिर हमारी मेरी ताल की आब और हवा को हमारे यहां के नादरिकों को बहुत सुद्ध वातवरन देगा अच्छी प्रानवाई देगा इस कामना के साथ इसको किया जा रहा है जो यहां पर यहां के एक बहुत बड़ी समझी है हमारी ये लगबख 182 साल पुराना 82-93 साल हुए मेरे मनि काल को वह ने 200 साल के करीका मनि काल हो गया है आज यहां पर सेच्चिरेसन पर तमाम जो हमारी विकास की जो काम है वो सेचुरिसन पर हो गया है अस्तान का भाव हो गया है पार्किंग दिन परते दिन बाहानों की संख्या बढ़ रही है उत्रा खंड में जब राज्य बना था तो लगबग साड़े चाल लाक बाहन थे आज 26 लाक क्रोस कर गए है कई वा लोग ब बोलते हैं को जो कि निरासावादी होते हैं निरासावादियों से विकास नहीं हो सकता है विकास आसा से हो सकता है विकास विस्वास से हो सकता है और विस्वास जगाने काम काम कर रहे हैं और यहां पर जो आज कुछ यहां पर घोस्णाएं में यहां पर पार्किंग दिश् हो गई कहां लोग पैदल आ रहे हैं यह हमको सुचना देते रहते हैं और शलिए यहां पर धंवाली में एक तीन सो बाहनों के पार्किंग कचहरी परिसर में निताग में बहुमंजिला पार्किंग जिसमें चार सो बाहन खड़े हो सकते हैं खांसी गजीरा में सो बाहनों की प पार सो पतास से बढ़ा करके और तीन गुना करने के इसको किया जाएगा और मैंने यहां के जिलादी करें और कमिशनर कुमाओं जो हमारे बहुती बहुती जमीन से जड़े लोग हैं मैं तो आप से कहना चाहूंगा कि यह आपके वेटे हैं भाई हैं इसे जिद्रा काम ले लेकिन तमाम तरह के सुझाओ तमाम तरह के सुझाओ यह हमको देते हैं जिन पर आगे चलकर करके सरकार काम पर दिए तो मैरे इंसे कहा है कि को सिस करें कि हाई टेक जो आज कर कंप्यूटराइज जो पार्किंग होती है जहां पर हम सो बाईस साट फुट की जगह में हम ती देश की नियरिंग इतना कमाल कर गई है कि नापपूर में नीचे बसें चलती हैं बीच में नीचे छे चार लेने बीच में छे लेने और उपर कुसको कर से मेट्टो जा रही है तीन मंजिला और बारा गुना उसकी कैपसिटी बढ़ गई है हमको आज हमारे पास जब भूम मल्टी स्टोरी पार्किंग कंप्यूटराइज पार्किंग अगर हम बना सकते हैं तो मैं समझता हूं कि हमारी लेनी ताल के आने वाले समय की जो दिक्कते हैं वो काफी हग तक हम दूर कर सकेंगे आप सबको एक बार पुना है बहुत बहुत आभार और जो आज यहां पर ए लिए का नाम यह कारता सुरूआ है मैं तमाम अपने वेक्यों को अपने बहुत बढ़ाई देता हूं और आपके लिए तमाम सुपकाम लाई करता हूं बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद नाम नहीं